नमस्कार सभी को, मैं anil beniwal Ours education के इस प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत करता हूं। और हमारी जो हर रोज पेपर की जो सीरीज है उसको हम आज कंटिन्यू कर रहे हैं आगे, और अब तक जितने भी पेपर हुए हैं उनकी अलग से प्लेलिस्ट बनाई हुई है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। और आज की क्लास में भी आप देखोगे काफी सारे क्वेश्चन जो वो अभी के एग्जाम में आपके रिपीट हुए हैं, यानी कि प्रीवियस ईयर पेपर जो है वो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं और आप देखते जाएं और जो इंपॉर्टेंट चीज है वो आप नोट कर सकते हैं। हाली अवार्ड जो है किसके द्वारा दिया जाता है, तो आपको पता है हाली अवार्ड जो है उर्दू अकादमी के द्वारा दिया जाता है। राइट आंसर कौन सा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बनेगा। हाली अवार्ड जो इसमें इनाम की राशि कितनी दी जाती है, तो एक लाख रुपए दी जाती है। अब एक लाख रुपए सुन के काफी सारे कमेंट भी करेंगे कि एक लाख रुपए नहीं दी जाती, लेकिन आप जाकर चेक कर सकते हो। हरियाणा उर्दू एनआईसी की आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर चेक करोगे, वहां पे साफ साफ दिया हुआ है एक लाख रुपए इनाम की राशि जो है वो इसमें दी जाती है। हाली अवार्ड किसकी याद में जो ये पुरस्कार दिया जाता है, उर्दू के जाने माने शायर आपको पता है अल्ताफ हुसैन हाली। अल्ताफ हुसैन हाली जो है इनकी याद में हम कह सकते हैं ये अवार्ड जो है वो दिया जाता है। और इसके साथ ही आपको ध्यान रखना है अल्ताफ हुसैन हाली, इनको जो है ब्रिटिश सरकार के द्वारा कौन सी शमसुल, शमसुल उलेमा जो है, शमसुल उलेमा जो है ये उपाधि दी गई थी किसको, अल्ताफ हुसैन हाली की। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इसको आप नोट कर सकते हैं। अठारह सौ सैंतीस में जन्म हुआ, उन्नीस सौ चौदह में इनकी मृत्यु हो गई। मिर्जा गालिब के जो है शिष्य रहे थे, तो ये सारी की सारी चीजें इंपॉर्टेंट हो जाएगी। और इनके मुकद्दम ए जो शेरो शायरी जो हम कह सकते हैं इनकी एक रचना जो है वो हो जाएगी। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। और बाकी यहाँ पे जो आपकी उर्दू अकादमी जो है आपकी इनकी जो सारी की सारी आपको पत्रिकाएं जो है वो आपको अच्छे से याद कर लेनी है। तो हमें पता है उर्दू अकादमी जो हो जाएगी इसकी कौन सी, तो जमुना तट हम कह सकते हैं इसकी जो मासिक पत्रिका। उर्दू अकादमी जो है इसकी कौन सी, तो शब्द बूंद जो है इसकी जो आपकी मासिक पत्रिका हो जाएगी। हिंदी अकादमी की आपको पता है हरिगंधा है, कौन सी, हरिगंधा जो इसकी पत्रिका, और ये कौन सी हरिप्रभा हम कह सकते हैं आपकी किसकी, संस्कृत की जो है वो आपकी मासिक पत्रिका हो जाएगी। इसके अलावा दो और इंपॉर्टेंट है, एक तो आपकी कौन सी हरियाणा संवाद जो है, कौन सी हरियाणा संवाद जो है ये आपकी मासिक पत्रिका हो जाएगी, किसकी, सूचना और लोक संपर्क विभाग की, सूचना और लोक संपर्क विभाग की पत्रिका हो जाएगी। इसके अलावा H U Haryana agriculture university की अगर पूछ ले तो आपको पता है किसकी, एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई है, इसलिए हरियाणा खेती जो हम कह सकते हैं ये आपकी मासिक पत्रिका हो जाएगी, या हरियाणा कृषि हम कह सकते हैं, हरियाणा कृषि या खेती हम कह सकते हैं आपकी मासिक पत्रिका हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की हो जाएगी। इसके अलावा कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की अगर आप ध्यान रखना चाहो तो रख सकते हो, वो आपकी कौन सी, तो कला निधि करियर आपकी तीन सौ साठ जो है, कला और निधि करियर जो है, कला और निधि करियर तीन सौ साठ हम कह सकते हैं आपकी यह पत्रिका। कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की स्थापना आपको पता उन्नीस सौ छप्पन में हुई, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा जो है इसका उद्घाटन किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, भारत की जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार में कौन साक्षर है, तो आपको ये बताना है कि दो हज़ार ग्यारह की जो जनगणना हुई थी उसके अनुसार साक्षर जो है किसको माना गया कि ये बंदा जो है, ये पर्सन जो है आपका पढ़ा लिखा है, तो आपका इसके अकॉर्डिंग आपका राइट आंसर बनेगा कि सात वर्ष या इससे अधिक आयु का व्यक्ति जो किसी भी भाषा को समझकर पढ़ और लिख सकता है उसे जो है साक्षर की श्रेणी में काउंट किया जाता है। तो कौन सा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा।
और इसके साथ ही अगर आपसे ये पूछ ले कि 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा लिटरेसी रेट जो वो आपकी कहाँ पे, तो केरला में हम कह सकते हैं सबसे ज्यादा लिटरेसी रेट हो जाएगी। अगर ओवरऑल बात करें भारत की जो कितनी, तो आपकी चौहत्तर पॉइंट जीरो चार परसेंट जो आपकी लिटरेसी या साक्षरता दर हो जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, हरियाणा में जो है आपकी डैश की स्थापना के बाद जो है हिंदुस्तानी, हिंदुस्तान के सिंहासन के विजित करने की, यानी कि बात किसकी की जा रही है, 1526 का जो आपका पानीपत का पहला युद्ध जो हुआ था, और ये कब हुआ आप इसे एग्जैक्ट डेट जो है वो ध्यान रख सकते हैं, कब 21 अप्रैल, कब 21 अप्रैल हम कह सकते हैं 1526 को युद्ध हुआ। और इसकी याद में हम कह सकते हैं कौन सा काबुली बाग मस्जिद जो वो बनाई गई थी, और यहाँ पे कौन सा ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर रहेगा। इसके साथ ही आपको पता है इस युद्ध में जो है आपका इब्राहिम लोदी जो वो युद्ध स्थल पे मारा जाता है, और इब्राहिम लोदी का भी मकबरा आपका पूछ ले तो कहाँ पे, पानीपत में इसका जो है मकबरा रहेगा। काबुली बाग जो है कह सकते हैं इसकी बेगम जो है काबुली बेग, उसकी याद में इसको बनाया गया है। उसके बाद साइनोवियल द्रव की सामान्यतः सहनता के लिए उत्तरदायी है, जो जोड़ों में चिकनाई का कार्य करता है ताकि वे मुक्त रूप से गतिमान रह सके। तो फ्लूइड आपका कौन सा हो जाएगा, तो हाई ल्यूरोनिक एमल जो हम कह सकते हैं आपका ऑप्शन नंबर सी जो है चौथे का वो राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आपको ये बताना है कि यहाँ पे स्टार की जगह पे, यानी इस जगह पे आपका क्या आएगा, तो आपको यहाँ पे इस इक्वेशन को आपको सोल्व करना पड़ेगा। इसको सोल्व करके तो आप ही बता दोगे, यहाँ पे इसको बस ऐड करना है। देखिए तीन दूनी तीन एकम तीन और दो पांच बटे तीन आ जाएगा, भाग में यहाँ पे दो बटा सात है, तो यहाँ पे इसकी जगह एक्स वैल्यू पुट करके इक्वल करके इसका राइट आंसर करना, पांचों का क्या आ जाएगा, बिल्कुल गुणा और भाग का ही सवाल है, ज्यादा डिफिकल्ट यहाँ पे होगा नहीं। भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में आपको विचार करना है कि इनमें से कौन सा जो है गलत कथन की आपको पहचान करनी है और बाकी यहाँ पे जो है सही कथन हो जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए आपका कौन सा सही हो जाएगा, तो आठ अगस्त को जो है भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लाया गया और उसे भारी बहुमत जो है पारित किया गया। इससे जुड़ा हुआ आपका क्वेश्चन क्या आया था अभी के एग्जाम में, आपका जो फीमेल एसआई का जो पेपर था, फीमेल एसआई के पेपर में आया था कि आपका भारत छोड़ो आंदोलन जो है वो कब शुरू हुआ, तो आपको पता है आठ अगस्त को ही जो आपका कह सकते हैं जवाहरलाल नेहरू ने ये प्रस्ताव लाया था और उसे भारी बहुमत से पारित किया गया था आठ अगस्त 1942 हम कह सकते हैं। तो ये आपका उसका राइट आंसर था जो फीमेल sub inspector के पेपर में पूछा गया था, तो बिल्कुल पहला यहाँ पे सही हो जाएगा। दूसरा देखिए दस अगस्त को महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, राजेंद्र प्रसाद को गिरफ्तार किया गया। यहाँ पे देखिए जब आपका आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को जब अंग्रेजों को यह पता चला कि यहाँ पे जो है आपका जो सब एक आंदोलन जो है वो स्टार्ट होने वाला है, तो इसीलिए आपका जो है इसी दिन आपका रात को जीरो जीरो यानी ऑपरेशन जीरो वर, रात के बारह बजे का मतलब हो गया ना जीरो जीरो, तो ऑपरेशन जीरो वर जो है वो शुरू किया ताकि, और यहाँ पे क्या है जो मेन मेन नेता जो है उन सभी को गिरफ्तार कर लिया, जैसे आपके महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, राजेंद्र प्रसाद। तो इनको गिरफ्तार क्यों किया गया, क्योंकि ताकि ये जो है आंदोलन आपका सक्सेसफुल ना हो, तो ये आपका दस अगस्त को ना होके ये उसी दिन जो है आपका कह सकते हैं रात को बारह बजे गिरफ्तार किया गया था, तो ये आपका बिल्कुल गलत हो जाएगा यहाँ पे। उसके बाद गांधी ने करो या मरो का नारा दिया था, तो कौन से आंदोलन में दिया था, तो भारत छोड़ो आंदोलन में दिया गया था, तो बिल्कुल सही हो जाएगा। और कारखाने, स्कूल और कॉलेज में सार्वजनिक हड़ताल, तो आपका बिल्कुल सही है। तो राइट आंसर कौन सा, ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर बन जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, जब इलेक्ट्रॉन का जो है आपका वेग बढ़ता है, जब आपका velocity of electron increase its de Broglie wavelength जो है उस पर आपका क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो आपकी घट जाएगी, यहाँ पे डिक्रीज हो जाएगी। तो right answer option number B है, इसको आप ध्यान से देख सकते हैं। गर्भाशय के भीतर जो है आपका जन्म और जन्म के समय पाए जाने वाला मुख्य रूप आपका कौन सा हो जाएगा, तो यहाँ पे आठवें का जो है आपका राइट आंसर कौन सा ऑप्शन नंबर सी बनेगा। यहाँ पे एच बी एफ जो यहाँ पे दे रखा है, यानी कि जो गर्भाशय के अंदर जो बच्चा जो होता है उसको क्या फीटस बोलते हैं, शायद फीटस ही बोलते हैं उसको। तो यानी कि एच बी एफ का मतलब आपका क्या होता है, फीटल हीमोग्लोबिन। फीटल हीमोग्लोबिन हम इसको कह सकते हैं। और जो हम कह सकते हैं एक तरह की जो मेन ऑक्सीजन जो है प्रोवाइड करवाई जाती है ह्यूमन फीटस के पास जो है हमारा, वो हमारा कौन सा एच बी एफ जो है ये आपका मुख्य रूप हो जाएगा। तो right answer option number C बनेगा। उसके बाद डैश को रागिनी सांग और हरियाणवी संगीत के लिए जो है सूर्य कवि का सम्मान दिया गया है। तो राइट आंसर आप सभी को पता है सूर्य कवि पंडित लक्ष्मी चंद जो है राइट आंसर कौन सा ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर हो जाएगा। संबंध इनका कहां से है, तो जाटी कला सोनीपत से जो इनका संबंध हो जाएगा। 1903 में इनका जन्म हुआ, 1948 में जो है इनकी मृत्यु हो गई थी, तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। और एक बात और कि ये बिल्कुल अनपढ़ थे, लेकिन उस समय में जो है इन्होंने सारी बातें आज के टाइम की अपनी रागनी में जो है अपने सांग में इनको बता दिया था। और मेन बात अगर आपसे पूछ ले कि आपका इनसे जुड़ी हुई इनको आपको क्या बोला जाता है, तो संगीत का तानसेन इनको बोला जाता है, सूफी दर्शन की मीरा इनको बोली जाती है। और साथ ही लक्ष्मीचंद की अगर हम यहाँ पे बात करें तो इनके गुरु कौन थे, तो मान सिंह जो है इनके गुरु कह सकते हैं। और इनकी प्रसिद्ध अगर रचना पूछ ली तो आपको पता है द्रौपदी चीरहरण जो है, द्रौपदी चीरहरण हम कह सकते हैं इनकी रचना हो जाएगी। सत्यवान सावित्री जो है, सत्यवान सावित्री जो हम इनकी रचना जो है वो बता सकते हैं। तो ये आपका इंपॉर्टेंट हो जाएगा। इसके बाद इसके अलावा इनके नाम की एक यूनिवर्सिटी भी रहेगी, वो आपकी कहाँ पे रहेगी, रोहतक में रहेगी। और उसकी स्थापना अगर पूछ ले तो कब, 2014 में उसकी स्थापना हुई। नाम क्या रहेगा, Pandit Lakhmi Chand state university of performing and visual art. तो इतना लंबा नाम है, आप इसको देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, जर्म ट्यूब परीक्षण की पहचान करने के लिए प्रयुक्त समाज साधारण त्वरित परीक्षण जो है वो आपका क्या हो जाएगा, तो राइट आंसर कौन सा ऑप्शन नंबर सी बनेगा इसका। इसके बाद नेक्स्ट अगर हम देखें, प्रति जनता के निर्धारकों में शामिल है, यानी डिटर्मिनेंट्स ऑफ एंटीजेनिसिटी इंक्लूड, तो आपका इसका कौन सा हो जाएगा, तो राइट आंसर कौन सा ऑप्शन नंबर डी बनेगा। ये सारे के सारे जो है इसके शामिल हो जाएंगे इसमें। इसके बाद नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे देखें, देखिए मोहम्मद गजनी ने हरियाणा के थानेसर पर आक्रमण किया। ये क्वेश्चन अभी के एग्जाम में, हालांकि क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, इसमें कोई दोहरा नहीं है, लेकिन फिर भी मेन बात यह है कि क्वेश्चन उठाए कहां से जा रहे हैं, तो आपके यहीं से क्वेश्चन उठाए जा रहे हैं। मेल sub inspector के पेपर में जो है ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था, तो कौन सा, तो आपको पता है एक हजार चौदह में थानेसर पर आक्रमण किया था मोहम्मद गजनी ने, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा। और यहाँ से किसकी स्वामी ले गया, जो किस, किस चक्कर स्वामी की हम कह सकते हैं, चक्कर स्वामी जो है भगवान विष्णु की जो है यहाँ से मूर्ति ले गया था और इसको जाकर जो मक्का मदीना की सीढ़ियों पर लगा दिया था। और एक इसके साथ ही 1025 में जो हम कह सकते हैं आपका एक इंपॉर्टेंट आक्रमण जो किया था सोमनाथ के मंदिर वाला, वो भी आपका इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इसको भी आप ध्यान रख सकते हैं। सत्रह बार आक्रमण किया था, पहला एक हजार, एक हजार ईस्वी में किया था, लास्ट एक हजार सत्ताईस में किया था। उसके बाद शेख चिल्ली का मकबरा जो हरियाणा में कहाँ पे रहेगा, तो बिल्कुल थानेसर में रहेगा। राइट आंसर कौन सा ऑप्शन नंबर डी बनेगा। और इसको आपका क्या बोला जाता है शेख चिल्ली के मकबरे को, तो हरियाणा का ताजमहल भी इसको बोला जाता है। हरियाणा का ताजमहल बनवाया किसने शेख चिल्ली का मकबरा, तो दारा शिकोह हम कह सकते हैं, दारा शिकोह ने जो है इसको बनाया था, कह सकते हैं आपका जो शेख चिल्ली का मकबरा, क्योंकि इनके गुरु थे शेख चिल्ली। इसके बाद नेक्स्ट अंधकार उन्मूलन समय है। तो आप देख सकते हैं ये वाला क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट हो जाएगा, अभी के एग्जाम में पूछा गया था और उसी से जुड़ा हुआ आपका क्वेश्चन जो है वो रहेगा कि अंधकार उन्मूलन समय यानी डार्क एडेप्शन टाइम जो है इंक्रीज होता है किसकी कमी से, विटामिन ए की रतौंधी वाला जो है अंधकार वाला जो आपको याद होगा, ये वाला क्वेश्चन भी अभी पूछा गया था, तो विटामिन ए जो है इसका वो राइट आंसर हो जाएगा। विटामिन ए की कमी से आपको पता है रतौंधी जो रोग होता है, नाइट ब्लाइंडनेस जिसको हम बोलते हैं, इसका जो है नाम आपका क्या हो जाएगा, तो रेटिनोल हम कह सकते हैं, रेटिनोल इसका नाम रहेगा। इसके साथ ही विटामिन बी जो इसको हम क्या बेरी बेरी रोग जो है विटामिन बी की कमी से, सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, डी की कमी से हमारा रिकेटस रोग होता है। अब आप यहाँ पे कमेंट करना विटामिन सी और विटामिन डी का जो है साइंटिफिक नेम क्या है, कई बार डिस्कस कर चुके हैं, तो कमेंट करके इसको बता देना। इसके बाद नेक्स्ट, किसी फाइल का वर्णन करने का जो आपका साधन क्या होता है, R is a mean of describing a file, तो कौन सा आपका प्रॉपर्टीज जो है राइट आंसर कौन सा प्रॉपर्टीज हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट, छाती गुहा की भित्तियों का आंतरिक भाग बनाता है और फेफड़ों को चारों ओर रहता है, यानी यहाँ पे क्या रखा है, जो आपके लंग्स जो होते हैं उसके चारों ओर होता है, लाइन वाल आपका कौन सा जो आपका कैविटी जो होता है, यानी आपके छाती हम कह सकते हैं लंग्स के चारों ओर जो हमारा जो एक लिक्विड जो भरा होता है उसको क्या बोला जाता है, तो हमारा प्लूरल द्रव हम कह सकते हैं, प्लूरल फ्लूइड जो है राइट आंसर कौन सा, ऑप्शन नंबर ए जो है इसका वो राइट आंसर बनेगा। इसके अलावा पेरिकार्डियल फ्लूइड आपको पता है हार्ट से जुड़ा हुआ है, हृदयावरणी द्रव हो जाएगा, मस्तिष्क मेरु द्रव हमारा जो है किसका हम कह सकते हैं ब्रेन का जो है ये रिलेटेड हो जाएगा, तो ये ध्यान रख सकते हैं। राइट आंसर कौन सा, ऑप्शन नंबर ए बनेगा। उसके बाद प्लेटलेट्स के कार्यों में जो आपका शामिल हो जाएगा, तो प्लेटलेट्स के यहाँ पे जो है कार्य पूछे गए हैं, तो प्लेटलेट्स आपका क्या क्या काम करता है, तो आपका एक अवरोध बनाते हुए चोट प्रक्रिया यानी कि ये रक्त का थक्का जमाता है, तो बिल्कुल ये सही हो जाएगा। कौन सा, एक समग्र प्लेटलेट्स अवरोध बनाते हुए वाहकों की चोट को प्रति, प्रतिक्रिया देना जो भौतिक रूप से रक्त हानि को धीमा कर सके। दूसरा भी आपका क्या है इसमें थक्का जमा देता है और रक्त वाहिनियों को एंडोथीलियल परत को बनाए रखना, तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी जो इसका ये चारों के चारों आपको प्लेटलेट्स के कार्य होते हैं। कह सकते हैं एक ब्लड जो हमारा ब्लड जो है उसमें आपकी क्या सेल्स जो होती है, सेल्स हम कह सकते हैं या कार्पल्स बोलते हैं, इसी में आपके तीन होते हैं, कौन कौन से, एक आपके आरबीसी होते हैं, दूसरी आपकी डब्ल्यूबीसी और तीसरी आपकी प्लेटलेट्स होती है। प्लेटलेट्स जो है इसका दूसरा नाम आपका क्या हो जाएगा, तो आपको पता है इसका आरबीसी का आपका एरिथ्रोसाइट हो जाएगा, इसका आपका ल्यूकोसाइट हो जाएगा और इसका आपका थ्रोम्बोसाइट हम कह सकते हैं। कौन सा, थ्रोम्बोसाइट। थ्रोम्बोसाइट आप ध्यान रख लेना, अगर ये प्लेटलेट्स ना देकर थ्रोम्बोसाइट दे दे तब भी आपका इंपॉर्टेंट हो जाएगा, तो ये ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, औसत आरबीसी में जो आपका एचबी का भार दर्शाता है, यानी represent the weight of HB in average RBC. अब यहाँ पे ऑप्शन में देखिए आपका एमसीएच जो दे रखा है हम कह सकते हैं आपका एमसीएच जो रहेगा वो वेट से जुड़ा हुआ है, जो यहाँ पे भार के बारे में बात की गई है, तो बिल्कुल राइट आंसर कौन सा, ऑप्शन नंबर ए बनेगा। दूसरा एमसीएचसी जो दे रखा है ये किससे, कंसंट्रेशन से जुड़ा हुआ हो जाएगा, और ये एमसीवी जो दे रखा है ये आपका वॉल्यूम से जुड़ा हुआ है, तो आपको ध्यान रखना है वेट के बारे में बात की गई है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका जो है वो राइट आंसर बनेगा। उसके बाद हरियाणा में जो आपके पंचकुला में IT park जो है कब स्थापित किया गया, तो राइट आंसर कौन सा? 2008 जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये अभी के एग्जाम में भी शायद ये वाला पूछा गया था, अगर आपको याद होगा तो, यानी काफी सारे क्वेश्चन यहाँ पे रिपीट होने वाले हैं। अब पंचकुला का जो आईटी पार्क हम कह सकते हैं ये कहाँ पे रहेगा? तो आपका सेक्टर 22 में रहेगा पंचकुला में। और पंचकुला में आपका एक और गुरुद्वारा है, कौन सा? गुरुद्वारा नाडा साहिब। ये अभी के एग्जाम में पूछा गया था नाडा साहिब, और इसी नाडा साहिब गुरुद्वारे की बैक साइड में हम कह सकते हैं आपका जो है पड़ेगा, इसके बैक साइड में बिल्कुल आपका पंचकुला का आईटी पार्क 2008 में इसकी स्थापना हुई थी। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, शारीरिक स्रावों, लार, आंसू, पसीना और दूध आंतर भित्तियों में जो है ये पाया जाता है। तो इसका आपका जो राइट आंसर कौन सा? तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे जो इसका राइट आंसर होगा, इसको आप देख लेना। उसके बाद यदि सी जो आपका प्रकाश का वेग है निम्न में से आपका कौन सा जो है वो सही हो जाएगा, तो आपका चौथा ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। ये बस इनको ध्यान रख लेना, अगर समझ आता है तो इसको पढ़ सकते हैं। हरियाणा में मानसून के दौरान श्रावण माह में जो आपके चमकीला चांदनी रात की तृतीया को कौन सा त्योहार जो है वो आपका मनाया जाता है? तो आपको पता है श्रावण माह की तृतीया को आपका कौन सा तीज त्योहार जो मनाया जाता है। तो राइट आंसर कौन सा? ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो बनेगा। और आपको पता है तीज के त्योहार पर भी कौन सा, तो कोथली जो है दी जाती है, लड़की के ससुराल जो है आपकी कोथली पहुंचाई जाती है। तो ये तीज के त्योहार से जुड़ा हुआ हो जाएगा और ये महिलाओं के द्वारा किया जाने वाला नृत्य है, कौन सा? तीज का कह सकते हैं ये नृत्य हो जाएगा और वर्षा के आगमन पर जो है ये किया जाता है। इसके बाद डैश में अभिकर्मक दैनिक सूक्ष्म जीव प्रयोगशाला नहीं देखे जाते और आपके आर वो वायरस और ये वायरस जो इनके बारे में फफूंदी चरण आपके शामिल है, तो इसमें देख लेना तेईस का आपका राइट आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद संक्रमण के संचरण में आपकी जो है शामिल हो जाएगा, तो कौन सा, तो इसका जो है सभी के सभी हो जाएंगे, ये बस देख लेना। बस इनको कुछ एक सब्जेक्ट एलिमेंट्री क्वेश्चन है, क्योंकि ये शायद आपका लैब टेक्नीशियन, लैब अटेंडेंट इस टाइप का जो है आपका पेपर था। गुरुग्राम जिले का नाम जो है किसके नाम पर व्युत्पन्न हुआ, तो आपको पता है राइट आंसर तो आसान सा है, Guru Dronacharya, right answer option number A बनेगा यहाँ पे। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे बात करें कि आपका इसको जो है पहले इसका गुड़गांव नाम था और तेरह अप्रैल दो हजार छह, दो हजार सोलह, सॉरी छह नहीं, दो हजार सोलह, तेरह अप्रैल दो हजार सोलह को जो एग्जैक्ट डेट आप ध्यान रख सकते हैं, तेरह अप्रैल दो हजार सोलह को इसका जो है हम कह सकते हैं नाम जो है गुरु गुड़गांव से गुरुग्राम जो है इसका नाम जो है वो कर दिया गया। इसके साथ ही आपको पता है दो हजार आठ में गुरुग्राम को आपका कमिश्नरी बनाया गया था, दो हजार आठ में ही आपका जो है गुरुग्राम को नगर निगम जो है वो बनाया गया था, तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं इसको। इसके बाद नेक्स्ट ए बी का पुत्र है, सी बी की बहन है और जिसका पुत्र, देखिए ये बिल्कुल उसी टाइप का क्वेश्चन है जो पिछले पेपर में हमने किया था, तो इसको तो आप कर ही सकते हो, बाकी सेम है, अगर करना है तो कर सकते हैं। देखिए ए जो है वो आपका किसका, तो बी का पुत्र है, ए आपका किसका, तो हमें पता है बी का जो है पुत्र हो जाएगा। इसके बाद सी जो है वो बी की बहन है, बी की बहन सी यहाँ पे हो जाएगी, जिसका पुत्र डी है और पुत्री इसकी ई हो जाएगी। एफ जो है इसका मामा हो जाएगा, डी का डी लड़का इसका मामा हो जाएगा एफ। उसके बाद ए का जो है यहाँ पे डी से क्या संबंध है ये पूछा गया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये दोनों भाई भाई हो जाएंगे ए और डी, तो चचेरा भाई राइट आंसर कौन सा, ऑप्शन नंबर ए बनेगा। इसके बाद एच बी जो है व्युत्पन्न लोहे का उपचयन फेरस और फेरिक स्थिति में होता है, इसलिए ऑक्सीजन के साथ पुनः जुड़ने में जो आपका अक्षम होता है, तो राइट आंसर कौन सा आपका ऑप्शन नंबर ए बनेगा, इसको देख लेना। बाकी कुछ एक ज्यादा इतनी इंपॉर्टेंट है नहीं, बस इनके राइट आंसर बता देता हूं तो आप देख लेना। इम्यूनोग्लोबिन में एल श्रृंखला का जो है आणविक भार यहाँ पे पूछा गया, तो कितना आपका सी हो जाएगा इसका। इसके बाद आम का बाग होना जो है आपका किससे जुड़ा हुआ था, आपको पता है आम का भाग होना आपका अंबाला से जुड़ा हुआ हो जाएगा, right answer option number B बनेगा।
अंबाला की अगर स्थापना की तो आप सभी को पता है एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को जो है अंबाला को जो है बनाया गया था, जब सात जिले बने थे उनमें से एक अंबाला भी था। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि अंबाला को जो आपका नगर निगम जो है वो कब बनाया गया, तो अठारह मार्च 2010 हम कह सकते हैं, अठारह मार्च 2010 को सात जो है सात नए नगर निगम बनाए गए थे, उनमें से एक आपका अंबाला भी था। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे बात करें तो पानीपत भी इनमें से था, अंबाला हो जाएगा, पानीपत हो जाएगा और कौन सा, तो यहाँ पे हम बात करें तो करनाल। ये तीनों के तीनों आपको पता है एक साथ बनाए गए थे अठारह मार्च 2010 को नगर निगम इनको बनाया गया था। अभी प्रेजेंट टाइम में कितने, तो ग्यारह नगर निगम हो जाएंगे। लेटेस्ट का आपको पता है मानेसर बनाया गया था, कब बना कमेंट करके बताना। और यहाँ पे कौन सा अंबाला जो है इसका वो राइट आंसर रहेगा। इसके अलावा अंबाला मंडल का आपको पता है, अंबाला मंडल में आपके कौन कौन से आते हैं, तो पंचकुला, अंबाला, यमुनानगर और कुरुक्षेत्र, ये चार हमें पता है अंबाला मंडल में आते हैं। और अंबाला रेंज की अगर यहाँ पे बात की जाए तो कौन से आपको पता है, पंचकुला तो आपका कमिश्नरी हो गया, तो अंबाला यम सॉरी अंबाला यमुनानगर और बिल्कुल कुरुक्षेत्र इसमें कमिश्नरी में आ जाएंगे, तो ये ध्यान रख लेना। इसके बाद नेक्स्ट ग्राम वर्णक विधि में आपका जो है यहाँ पे शामिल हो जाएगा, तो कौन सा राइट आंसर बनेगा, उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी। इसके बाद एक, एक पचास डेढ़ लाख के आणविक भार वाला जो है आपका एक नीले रंग का तांबा है, तो इसका राइट आंसर कौन सा ऑप्शन नंबर सी बनेगा। बस ये ज्यादा इतने इंपॉर्टेंट है नहीं, इनको बस देख लेना। इसके बाद नेक्स्ट चंडीगढ़ का रॉक गार्डन जो है इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई, तो किसके द्वारा, तो नेकचंद सैनी के द्वारा जो है राइट आंसर कौन सा ऑप्शन नंबर ए बनेगा। कब इसकी स्थापना हुई, तो 1957 में इसकी स्थापना हुई और उसके बाद उन्नीस सौ छिहत्तर में सरकार के द्वारा जो इसको अधिकृत कर लिया गया था। तो बस ये ध्यान रख लेना कौन सा राइट आंसर बनेगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट आपके सामने अवक्षेपण परीक्षण के प्रकार है, यानी आपके जो है टेस्ट के कौन कौन से टाइप हो जाएंगे, तो बिल्कुल उपरोक्त सभी हो जाएंगे, ऑप्शन डी। उसके बाद कण कम है परंतु अनुवांशिक अमीनो अम्ल के जो आपके रोगियों में उपस्थित होते हैं, तो ये सब्जेक्ट एलिमेंट्री हो जाएगा, right answer option number B बनेगा, इतना जरूरी इसको है नहीं। देखिए किसी संख्या में आपको सत्रह बढ़ाने पर उसके व्युत्क्रम का साठ गुणा हो जाता है, तो वो संख्या आपकी क्या हो जाएगी आपको ये बतानी है। अब यहाँ पे ये मान लेते हैं कि वो संख्या हमारी कितनी, तो वो संख्या हमारी x है, और इसने क्या बोला कि संख्या में सत्रह जोड़ दें, इसमें हमने सत्रह जोड़ दिया, वो संख्या किसके बराबर हुई, इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो इसका रेसिप्रोकल वन बटा एक्स है, इसका साठ गुणा करना है तो हमारा साठ बाई एक्स हो जाएगा, साठ बाई एक्स हो गया। अब इसको यहाँ पे आगे करो सोल्व, तो हमारा क्या इक्वेशन क्या बनी, एक्स प्लस सत्रह इज इक्वल टू साठ बटे एक्स बनी। अब यहाँ पे जब हम इसको एक्स को उस साइड लेके जाएंगे तो एक्स स्क्वेयर प्लस में सत्रह एक्स और यहाँ पे साठ इधर आके माइनस में आ जाएगा, इज इक्वल टू जीरो बनेगा यहाँ पे। अब यहाँ पे जब हम इस इक्वेशन को सोल्व करेंगे, देखिए साठ है यहाँ पे सत्रह है, तो बीस तीन साठ, जब हम इसको यहाँ पे सोल्व करेंगे तो कितना x माइनस तीन और x प्लस बीस जो है इसका हम कह सकते हैं इसके फैक्टर बन जाएंगे। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी है, या तो तीन और या माइनस बीस, तो यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम जाएं तो कौन सा right answer option number A बनेगा यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट अस्पतालों में होने वाले क्रॉस संक्रमण जो है इनको आपका क्या बोला जाता है, तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। और बाकी ऊपर वाले क्वेश्चन में आप इसमें ऑप्शन भी उठा सकते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, तीन देर का तीन में हमने सत्रह जोड़ा कितना आ जाएगा बीस है, और उसके बाद क्या है साठ गुणा हो जाता है इसके रेसिप्रोकल का, तो रेसिप्रोकल इसका कितना एक बटे तीन है, तब भी बीस है, तो बीस और बीस इक्वल हो जाएंगे, तो आप कैसे भी कर सकते हो, मर्जी आपकी है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए का प्रयोग जो आपका सामान्यतः असाध्य निदान और इलाज के लिए किया जाता है, तो बस ध्यान रख लेना ऑप्शन नंबर बी है, इंपॉर्टेंट है नहीं। और नेक्स्ट वाला जो है रक्त में उपस्थित दो सहायक वृद्धि एक्स और वी के लिए जो है दो वांछित आपके जो है कौन से, तो ऑप्शन नंबर सी हीमोफिलस हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें कुछ प्रजातियां जीवाणु व्यष्टिक केशिकाओं के आकार, कोशिकाओं के आकार और आकृति में बहुत भिन्नता होती है, जिन्हें आपकी क्या बोला जाता है, तो क्या बहुरूपता जो हम कह सकते हैं, इसका right answer option number A. उसके बाद देखिए वायु पुराण के अनुसार हरियाणा के किस स्थान को जो है भगवान हनुमान की जो है वो जन्मस्थली माना जाता है, तो बिल्कुल राइट आंसर सभी को पता है कौन सा, कैथल जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे कैथल जो आपका किस मंडल में आता है, तो आपको पता है करनाल में हम कह सकते हैं, करनाल, पानीपत और कैथल जो है वो तीन आपके इस मंडल में आते हैं, तो ये भी आप इंपॉर्टेंट। रेंज की अगर बात करें तो रेंज में भी आपका करनाल रेंज में ही पड़ेगा, तो ये भी आप इसको ध्यान जो है वो रख सकते हैं। और इसके अलावा बाकी हम बात करें कैथल की, कैथल आपका बना कब, तो आपको पता है एक नवंबर, कब, एक नवंबर 1989 को जब आपके चार जिले बने, जो कृपा जो हुई थी उसमें से एक आपका कौन सा कैथल भी था, तो एक नवंबर 1989 को। अगर यहाँ पे टोटल बात की जाए ओवरऑल कि आपको एक नवंबर के जो आपके टोटल कितने जिले बने थे, तो आपके बाईस में से हम कह सकते हैं सात तो शुरू में जो है एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, उसके बाद एक नवंबर नाइनटीन एटी नाइन को यहाँ पे चार बने थे, तो टोटल ग्यारह हम कह सकते हैं बाईस में से आधे आपके एक नवंबर को बने थे और बाकी आपके अलग अलग जो है यहाँ पे बने थे। कैथल की अगर आरक्षित सीट पूछ ले तो कौन सी, गुहला हम कह सकते हैं यहाँ पे जो इसकी आरक्षित सीट जो है वो हो जाएगी, बस ये ध्यान रख लेना। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट आपके सामने किस अनुच्छेद के तहत जो है आपके उच्च न्यायालय को मौलिक व अन्य अधिकारों की सुरक्षा के लिए जो आदेश के लिए जो है परमादेश जो है जारी करने का अधिकार प्राप्त है, तो कौन सा आपका कौन सा आर्टिकल दो सौ छब्बीस हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे। और ये वाला क्वेश्चन भी अभी के एग्जाम में पूछा गया था, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं कौन से में पूछा गया था, तो आपका कौन सा right answer option number D बनेगा, इसका ध्यान रख सकते हैं। इसके बाद जो आर्टिकल बत्तीस जो आपको पता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार हो जाएगा, भीमराव अंबेडकर ने जो है आपका जो संविधान की आत्मा जो है बोला था कौन सी, आर्टिकल बत्तीस को। राणा निमंत्रण गुरु गोविंद सिंह युद्ध चरित्र जो है हरियाणवी कवि किसकी रचना हो जाएगी, तो आपको पता है खुशीराम शर्मा की जो रचना हो जाएगी, ऑप्शन नंबर बी जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें आपके हरियाणा के पहले जो आपके राज्य कवि कौन, तो आपके राजकवि हम कह सकते हैं उदयभानु हंस जो हो जाएंगे, इनकी रचना आपको पता है कौन सी, संत सिपाही जो आपकी इनकी रचना हो जाएगी, हंस मुक्तावली जो है वो इनकी रचना हो जाएगी। इसके अलावा खुशीराम शर्मा जो है इनकी तो ये रचनाएं हो ही गई। अयोध्या प्रसाद गोयलिया जो है, अयोध्या प्रसाद अयोध्या प्रसाद गोयलिया जिन ढूंढा तीन पाइया जो है, इसके साथ कुछ मोती कुछ सीप जो है ये रचना इनकी। तुलसी राम शर्मा दिनेश जो है ये आपके कह सकते हैं इनकी श्याम सतसई जो है ये भी के एग्जाम में भी पूछी गई थी, श्याम सतसई हम कह सकते हैं। और इसके साथ ही भक्त भारती जो है ये रचना आपकी तुलसी राम शर्मा दिनेश की भिवानी से जो है ये संबंधित हो जाएंगे, तो ये ध्यान रख लेना। इसके बाद नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी नदी जो है भारत में ब्रह्मपुत्र नदी की जो है एक प्रमुख सहायक नदी हो जाएगी, तो कौन सी हो जाएगी, राइट आंसर आपका कौन सा, ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे इसका जो है वो राइट आंसर दिया गया पुथीमारी। अब है कौन सी तो ये पता नहीं, देखिए कौन सी नदी भारत में, बिल्कुल आपको ये ध्यान रखना पुथीमारी हम कह सकते हैं यहाँ पे सहायक नदी हो जाएगी किसकी, ब्रह्मपुत्र की यहाँ पे। बाकी हम कह सकते हैं यमुना, गंडक और महानंदा जो ये यमुना की सहायक नदी हो जाएगी। इसके बाद सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक जो है किसके द्वारा यहाँ पे लिखी गई, तो कौन हो जाएंगे, तो right answer Satyarth Prakash option number D बनेगा यहाँ पे, दयानंद सरस्वती जो है।
इसके अलावा आपको पता है दयानंद सरस्वती जो है किसकी, आर्य समाज की जो है स्थापना करने वाले कौन थे, तो दयानंद सरस्वती थे। वेदों की ओर लोटो जो है, वेदों की ओर लोटो ये नारा किसका था, तो आपका दयानंद सरस्वती का जो है ये नारा था, तो ये ध्यान रख लेना। बाकी इसके अलावा अगर हम यहाँ पे बात करें अदर ऑप्शन की, राजा राम मोहन राय, इन्होंने जो है आपकी किसकी, ब्रह्म समाज की स्थापना की, ब्रह्म समाज की स्थापना की राजा राम मोहन राय ने। अब राजा राम मोहन राय में राजा जो टाइटल है ये किसने दिया था, तो ये कई बार एग्जाम में पूछा गया, अकबर सेकंड हम कह सकते हैं, उसने जो है राजा राम मोहन राय को राजा की जो है उपाधि दी थी, तो ये भी आप इसको ध्यान जो है वो रख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए ये वाला क्वेश्चन अभी के एग्जाम में पूछा गया कि हरियाणा के थानेसर में पाई जाने वाली, अब थानेसर का मतलब ये है कि यहाँ पे हम बात करें थानेसर आपका कहाँ पे, तो कुरुक्षेत्र में पड़ेगा। तो कुरुक्षेत्र में, कैथल में और करनाल में हम कह सकते हैं तीनों के जो आपके जो तीनों के की डिस्ट्रिक्ट जो रहेगी, तो वहां पे आपकी कौन सी, तो आपकी डाबर हम कह सकते हैं, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे डाबर या डाकर भी कई बार बोला जाता है। तो ये हमारी भारी मिट्टी जो है वो आपकी रहेगी कौन सा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे इसका राइट आंसर। अभी के एग्जाम में पूछा गया तो आपने देखा होगा अभी हमने आधा पेपर यहाँ पे सोल्व किया और कितने सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो अभी के एग्जाम में यहाँ पे पूछे गए हैं। इसके बाद नेक्स्ट, विंडोज आपके कंप्यूटर की मेमोरी को कभी भी पूरी तरह से भरने से बचाने के लिए एक चतुर तकनीक का उपयोग करता है और ये आपकी कौन सी कहलाती है, तो आपको पता है वर्चुअल मेमोरी हम कह सकते हैं। राइट आंसर कौन सा, ऑप्शन नंबर सी बनेगा। और बाकी जो है ये कंप्यूटर की क्लास आप जाकर देखना, कंप्यूटर की अलग से प्ले लिस्ट बनी हुई है और उसमें जाकर आप देखोगे तो वहां पे सारी चीजें डिस्कस अलग से की हुई है। स्लेव डिस्क रजिस्टर क्या है, कैश मेमोरी क्या है, वर्चुअल मेमोरी क्या है, तो उसमें जाने के बाद आपको काफी सारे कंसेप्ट जो क्लियर हो जाएंगे, तो उनके आप नोट्स जरूर बनाए। यहाँ पे कोशिकीय और सूक्ष्म जीवी दूषण की घटनाओं में कमी के लिए आपका जो है परीक्षण नमूने का प्राथमिक सत्र है, तो बस ये देख लेना, इसका right answer option number B दिया गया है। इसके बाद कार्बोहाइड्रेट्स का जो है मुख्य कार्य यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, तो राइट आंसर कौन सा, ऑप्शन नंबर डी बनेगा यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट्स का, बस इसको पढ़ लेना आप सारा का सारा। उसके बाद विम्बलित लैक्टोज किण्वनों के जो है यहाँ पे उदाहरण कौन से हो जाएंगे, तो राइट आंसर कौन सा है आपका शिगेला सोनी जो दे रखा है ऑप्शन नंबर सी जो इसका राइट आंसर है। और यहाँ पे अगर एक आधे क्वेश्चन में थोड़ी बहुत मिस्टेक हो जाती है तो कमेंट करके बता देना, क्योंकि सारे के सारे जितने भी आपको आंसर बताए जा रहे हैं वो सारे Official Answer key के अकॉर्डिंग यहाँ पे बताए जा रहे हैं। अगर प्रूफ चाहिए तो मैं आपके साथ Official Answer key भी यहाँ पे शेयर जो है वो कर दूंगा। हरियाणा में गोबर और मिट्टी से बनी कलाकृति जो आपकी क्या कहलाती है, तो सांझी कहलाती है। राइट आंसर कौन सा, ऑप्शन नंबर ए बनेगा। हरियाणा के इस जिले में क्षेत्रफल के अनुसार जो है वो आपके सबसे कम वन है, तो सबसे कम अगर यहाँ पे बात करें तो परसेंटेज के अकॉर्डिंग तो आपको पता है परसेंटेज के अकॉर्डिंग तो सबसे कम आपका फतेहाबाद पड़ेगा, बिल्कुल फतेहाबाद रहेगा। लेकिन अगर क्षेत्रफल की बात करें यहाँ पे तो कौन सा सबसे पहले नंबर पे पलवल में सबसे कम है, उसके बाद कौन सा, तो पानीपत आ जाएगा और तीसरे नंबर पे फतेहाबाद है। तो यहाँ पे देखोगे पलवल भी नहीं है, पानीपत भी नहीं है, तो फतेहाबाद यहाँ पे राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे अगर परसेंटेज की यहाँ पे बात करता तो बिल्कुल फतेहाबाद पहले नंबर पे यहाँ पे जो आपका परसेंटेज के अकॉर्डिंग हो जाता, तो कौन सा right answer option number B बनेगा। इसकी जो हम कह सकते हैं आपका पुराना नाम अगर इसका पूछे तो क्या इकदार के नाम से जो है फतेहाबाद को जाना जाता था। और इसके साथ ही फतेहाबाद में एक टोहाना पड़ता है, उसको क्या बोला जाता है कमेंट करके बताना, क्योंकि वहां पे जो हम कह सकते हैं एक नदियों का शहर जो बोला जाता है आपका फतेहाबाद के टोहाना को, तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं।
नहरों का शहर, ठीक है, नहरों का शहर जो टोहाना को बोला जाता है, क्या नहरों का शहर, भाई इसे ध्यान रख लेना। उसके बाद वे जीवाणु जो एक निम्न ऑक्सीजन तनाव की उपस्थिति में सर्वोत्तम फूलते फलते हैं तो उनको क्या बोला जाता है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे जो रहेगा माइक्रो एरोफिलिक जो है इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद आपको ये बताना है दिए गए चित्र में त्रिभुज जो है वो आपका लड़कियों को दर्शाता है यहाँ पे। उसके बाद वर्ग जो है वो आपका खिलाड़ियों को, और यहाँ पे आपको क्या बताना है कि उन लड़कियों को दर्शाता है जो खिलाड़ी है लेकिन यहाँ पे प्रशिक्षक नहीं है, तो आपका खिलाड़ी आपका कौन सा हो जाएगा, तो ये वर्ग वाला हमारा जो है ये खिलाड़ी हो जाएगा, और लड़की जो है कौन सी हो जाएगी, तो ये त्रिभुज वाली ये हमारी लड़की हो जाएगी, यानी इसके अकॉर्डिंग हमारा कौन सा बी और डी बना यहाँ पे। उसके बाद नेक्स्ट इसने क्या बोला है, वृत्त जो है वो आपका प्रशिक्षक हो जाएगा, तो इसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे देखें तो प्रशिक्षक में आपका जो है डी यहाँ पे कट गया, तो कौन सा बी बना, तो कि कौन सा ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा, तो ये ध्यान रख सकते हैं। इसके बाद हरियाणा का जो है सर्वाधिक समय तक सेवारत सबसे ज्यादा रहने वाले यहाँ पे गवर्नर के बारे में पूछा गया तो कौन से हो जाएंगे, तो राइट आंसर आप सभी को पता है कौन, वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती जो है राइट आंसर कौन सा ऑप्शन नंबर बी बनेगा यहाँ पे। इसके अलावा पहले आपको पता है पहले कौन आपके श्री धर्मवीर हो जाएंगे, और इसके अलावा सबसे कम समय अगर पूछ ले, कम समय का अगर पूछ ले तो कौन हो जाएंगे, तो ओ पी वर्मा हम कह सकते हैं सबसे कम समय के लिए हो जाएंगे। और अभी प्रेजेंट टाइम में कौन है, तो बंडारू दत्तात्रेय जो है, बंडारू दत्तात्रेय जो है ये प्रेजेंट टाइम में हो जाएंगे। कहाँ के रहने वाले हो जाएंगे, तो तेलंगाना के संबंधित हो जाएंगे ये। और कौन से नंबर के हैं, तो ये अठारहवें नंबर के भी प्रेजेंट टाइम में गवर्नर हो जाएंगे, बस ये ध्यान रख लेना। इसके बाद वे एंजाइम जो एक कार्यकारी समूह के लिए स्थानांतरण को उत्प्रेरित करता है, तो इसका आपका जो राइट आंसर कौन सा, ट्रांसफेरेज जो है right answer option number B बनेगा। एक नवंबर 1989 को हरियाणा का ये जिला जो है करनाल से अलग हुआ और चौबीस जुलाई को वापिस इसको करनाल में मिला दिया गया और एक जनवरी उन्नीस सौ बानवे को दोबारा से अलग बनाया गया, तो कौन सा हो जाएगा, तो पेट्रोकेमिकल हब जिसको हम बोलते हैं, बुनकरों का शहर जिसको हम बोलते हैं, तो राइट आंसर कौन सा आपका पानीपत जो है ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का जो है वो राइट आंसर बन जाएगा। तो बस ये ध्यान रख लेना, पानीपत जो है किस मंडल में आता है कमेंट करके बताना। विषाणु कणों का जो है निर्माण डैश में होता है, तो राइट आंसर कौन सा आपका उपरोक्त सभी हो जाएगा। ये सारे के सारे आप इसको पढ़ सकते हैं। दो भिन्न भिन्न प्राकृतिक संख्याएं इस प्रकार है कि उनका गुणनफल उनके योग से कम है, तो इन इनमें से एक संख्या जो आपकी क्या होनी जरूरी है, तो आपको पता है कोई भी संख्या जो होगी अगर उसको हम एक से गुणा करेंगे तो उसमें कोई भी फैक्टर नहीं पड़ने वाला, लेकिन अगर उसमें एक जोड़ेंगे तो एक बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे जो इसने बोल रखा है कि दो भिन्न भिन्न प्राकृतिक संख्याएं इस प्रकार है कि उनका गुणनफल जो है उनके योग से कम है, सिर्फ वही संख्या हो सकती है। आपको पता है अगर एक से गुणा करेंगे तो उसमें कोई फर्क नहीं होगा, जोड़ेंगे तो बढ़ जाएगा, तो वो कौन सा ऑप्शन नंबर ए बनेगा। उसके बाद लैंगमुइर आइसोथर्म जो है डैश पर सफल रहता है, तो यहाँ पे 59 का जो है राइट आंसर कौन सा, कम दबाव लो प्रेशर जो है इसका राइट आंसर होगा। एक आदमी जो है 600 मीटर लंबी सड़क को 5 मिनट में पार कर लेता है, उसकी चाल किलोमीटर प्रति घंटा में यहाँ पे बतानी है। तो इस तरह के क्वेश्चन हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं। 600 बटे में यहाँ पे 5 मिनट है तो इसको हम सेकंड में कन्वर्ट करेंगे। उसके बाद ये हमारा किस में बन गया, तो मीटर पर सेकंड में बन गया। अब इसको किलोमीटर प्रति घंटा में बनाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो कट करो, कितना आपका कितना बना, 2 मीटर पर सेकंड हमारा यहाँ पे जो बन गया। अब इसको क्या करो, आप कन्वर्ट करो किसमें, किलोमीटर प्रति घंटा में। तो दो को मीटर पर सेकंड में करेंगे तो आपका पांच बटे अठारह से होता था, यहाँ पे अठारह बटे पांच हो जाएगा, तो अठारह दूनी छत्तीस बटे पांच, पांच सत्ता पैंतीस और पांच दूनी दस, सात पॉइंट दो बनेगा, जो कि कौन सा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे दिया गया है, कौन सा सात पॉइंट दो राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट, नारनौल में जो एक महल बनवाया गया था और मुगल शासक शाहजहां का दीवान था। तो आपको पता है नारनौल में महल कौन सा था, तो आपका बीरबल का छत्ता हम जिसको बोलते हैं, बीरबल का छत्ता जिसको हम बोलते हैं, या उसका दूसरा नाम क्या है, तो राय मुकुंद दास का छत्ता। तो कौन सा right answer option number B बनेगा। और ये भी एग्जाम में पूछा गया, यहाँ पे शाहजहां ना देकर ये पूछा गया था किसके टाइम में था, तो यहाँ पे अकबर भी ऑप्शन में होता है, तो हमें ये सोचकर कि यहाँ बीरबल का छत्ता जो था इसके अकॉर्डिंग हम ये मान लेते हैं कि बीरबल के टाइम, अकबर के टाइम में था, लेकिन ध्यान रखना शाहजहां का जो दीवान था राय मुकुंद दास, उसने यहाँ पे जो महल बनाया था जिसका नाम राय मुकुंद दास का छत्ता, बीरबल का छत्ता जो हम इसको बोला जाता है, ये कहाँ पे नारनौल में रहेगा। और नारनौल से आपको पता है अभी टेली मेडिसिन सेवा जो है, टेली मेडिसिन सेवा जो है वो शुरू की गई है नारनौल से, तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। और इसके साथ ही स्वास्थ्य विभाग की तरफ से एक टोल फ्री नंबर एक हजार पचहत्तर जो है शायद इसका जारी किया गया, एक हजार पचहत्तर ही होना चाहिए, कंफर्म कर लेना इसको। तो ये सारी की सारी चीजें आपको यहाँ से ध्यान रखनी है। इसके अलावा नारनौल का आपको पता है यहाँ पे इब्राहिम सूरी का जो है मकबरा वो भी आपका यहाँ पे नारनौल में रहेगा, तो ये भी बस आप ध्यान रख लेना। जल महल भी आपका वहां पे रहेगा। सीरम प्रोटीन के वैद्युत कण संचालन के रोगों के निदान के लिए सुविधापूर्वक प्रयोग जो है वो किया जाता है, तो इसका right answer option number D हो जाएगा यहाँ पे उपरोक्त सभी। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए, भारत में मिनी क्यूबा किसको बोला जाता है, तो बिल्कुल सभी को राइट आंसर पता है, भिवानी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। और स्थापना भिवानी की जो है कब हुई, बाईस दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर को हम कह सकते हैं भिवानी और सोनीपत की एक साथ स्थापना हुई थी, तो ये भी आप इसको ध्यान रख सकते हैं। और इसके साथ ही अगर आपसे ये पूछ ले कि भिवानी की जो आरक्षित सीट आपकी कौन सी, तो बवानी खेड़ा हम कह सकते हैं आरक्षित सीट जो भिवानी की वो हो जाएगी, तो ये भी आप इसको ध्यान रख लेना। और इसके अलावा अगर हम यहाँ पे बात करें, आपका भिवानी हो गया, भिवानी जो आपका किस रेंज में आता है, रेंज की अगर यहाँ पे बात की जाए, रेंज आपको पता है कि इसमें तो रोहतक रेंज में हम कह सकते हैं आपका जो भिवानी आ जाएगा, मंडल भी आपका कौन सा यही पड़ेगा, तो बस ये ध्यान रख लेना। इसके बाद राफेल लड़ाकू विमान जो है उसके बारे में आपको कथन जो है बताना है कौन कौन सा सत्य है, तो इसके अकॉर्डिंग हम देखें तो आपका राफेल विमान को औपचारिक रूप से भारतीय वायुसेना में 10 सितंबर 2020 को शामिल किया गया, तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही हो जाएगा। और दूसरा राफेल एक जहाज रोधी परमाणु लड़ाकू विमान है, तो दूसरा भी यहाँ पे सही हो जाएगा। तो यहाँ पे कौन सा राइट आंसर बनेगा, सी, दोनों के दोनों आपके सही हो जाएंगे। इसके बाद संश्लेषण परीक्षण के प्रयुक्त मतिमा प्रोटियस वर्णक है, तो यहाँ पे वर्णक के बारे में पूछा गया, तो देख लेना right answer option number D सभी हो जाएगा। इसके बाद सीएनएस के बारे में पूछा गया, सीएनएस एक उपापचयी उत्पादों के लिए एक उत्सर्जन चैनल के रूप में यहाँ पे जो है कार्य करता है, तो कौन सा आपका मस्तिष्क मेरु द्रव जो है राइट आंसर रहेगा, कौन सा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें, बाकी यहाँ पे ब्लड के बारे में पता है, ब्लड का ही आपका पार्ट होता है कौन सा, एक तो आपका प्लाज्मा होता है और दूसरा आपका जो प्लाज्मा ये दे रखा है, और दूसरा आपका ब्लड सेल होती है। प्लाज्मा कितना 55%, ब्लड सेल कितनी 45%, और इसी ब्लड सेल में आपकी कौन सी तो आरबीसी होती है, और इसके अंदर आपकी डब्ल्यूबीसी होती है और आपकी प्लेटलेट्स होती है, और इनमें सबसे ज्यादा पूछे तो आपकी कौन सी, तो आरबीसी जो है सबसे ज्यादा पाई जाती है। भारत का राज्य चिन्ह जो आपका जो है वो कहाँ से लिया गया, तो कहाँ से हो जाएगा राइट आंसर आपको पता है सारनाथ में अशोक की राजधानी का सीन जो है राइट आंसर रहेगा कौन सा, ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद डैश का मुख्य कार्य जो है शरीर की कोशिकाओं तक ऑक्सीजन लेके जाना जो है किसका, तो आपको पता है आरबीसी का कार्य। अब यहाँ पे एक चीज आपको ध्यान रखनी है, जैसे मैं हर बार बताता हूं, एरिथ्रोसाइट, एरिथ्रोसाइट भी यहाँ पे दिया हो सकता है आपको, आरबीसी ना देकर एरिथ्रोसाइट दिया हो सकता है, तो हम कह सकते हैं आरबीसी लाल रक्त कणिकाएं जो है जिनमें आपका केंद्रक नहीं पाया जाता, कौन सा केंद्रक जो न्यूक्लियस नहीं पाया जाता, सिर्फ ऊंट और लामा को छोड़कर। तो यहाँ पे जो है आपका आरबीसी का यही काम होता है, यहाँ पे मेन जो है आपका कोशिकाओं तक ऑक्सीजन का प्रोवाइड करवाना ऑक्सीजन का। उसके बाद डब्ल्यूबीसी आपका मेन कार्य क्या हो जाएगा, जो हम कह सकते हैं रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है, रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है उसको कंट्रोल करना, उसको बढ़ाना हमारा डब्ल्यूबीसी का काम हो जाएगा। और अगर ये पूछ ले ब्लड क्लोटिंग में जो आपका हेल्प करता है प्लेटलेट्स, जिसको मैं कौन सा थ्रोम्बोसाइट जिसको हम बोलते हैं, थ्रोम्बोसाइट जिसको हम बोलते हैं, तो वो हमारा प्लेटलेट्स हो जाएगा। तो तीनों के अलग अलग काम है, इनको आप अच्छे से ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद प्रसिद्ध वास्तुकार ली कार्बुजियर जो है इनकी चंडीगढ़ में बनाई गई एक संरचना है, तो जो आपकी कौन सी हो जाएगी, तो आपको पता है ओपन हैंड मॉन्यूमेंट हम इसको बोल सकते हैं। तो कौन सा खुला हाथ स्मारक जो रहेगा, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है ओपन हैंड मॉन्यूमेंट। अगर इसका यह पूछ ले कि इसकी वजन अगर कितना है, तो पचास टन जो इसका वजन हम कह सकते हैं, और चौदह मीटर जो ये आपका ऊंचा हो जाएगा, तो ये भी इसको ध्यान रख लेना। इसके बाद कला और सांस्कृतिक विरासत ट्रस्ट जो है इसके पहला विभाजन संग्रहालय टाल हाउस अमृतसर पंजाब में स्थापित किया गया। इसके जो अध्यक्ष कौन, तो Kishore Desai, option number A यहाँ पे। इसके बाद माध्यम में जो है आरबीसी का पूर्ण जलीय विघटन हो जाएगा, तो इसका आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो बीटा हेमोफिलिस जो देर का ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। यदि किसी कतार में दोनों छोर से आप ग्यारहवें स्थान पर है तो कुल कतार में कितने लोग हैं, तो अगर आपने देखा इधर से भी आपका ग्यारहवां, इधर से आप ये आपका ग्यारहवां, यानी इस साइड आपके दस है, इस साइड आपके दस है, दस और दस बीस और एक आप खुद हो जाएंगे तो कितने इक्कीस हो जाएंगे। राइट आंसर कौन सा, ऑप्शन नंबर सी बनेगा सेवेंटी टू का। इसके बाद कर्मिक आकारों पर आपके बारीक चूर्ण कांच का जो ये देर का बस ये पढ़ लेना, सेवेंटी थ्री का right answer option number A. इसके बाद डैश से संबंधित सहस्त्राब्दी ईस्वी पूर्व हड़प्पाई विभिन्न सजावटी आकृति और हस्तकला के भांड जो बनाने में यहाँ पे कुशल थे, तो राइट आंसर कौन सा, बनावली हम कह सकते हैं। आपका राइट आंसर कौन सा, ऑप्शन नंबर ए बनेगा। कहाँ पे, फतेहाबाद में हम कह सकते हैं बनावली पड़ेगा। इसके अलावा मीताथल आपका कहाँ पे, तो भिवानी में मीताथल पड़ता है। वे जीवाणु जो अपने सभी यौगिक सभी जैविक यौगिक संश्लेषित कर लेते हैं वे आपके क्या कहलाते हैं, तो कौन सा आपका स्वपोषी हम कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा। मोरनी जो हरियाणा के पंचकुला जिले में स्थित प्रजनन केंद्र है, तो पंचकुला में आपका कौन सा हो जाएगा, यहाँ पे आप सभी को पता है, कई बार हम पढ़ चुके हैं, तितर प्रजनन केंद्र या फीसेंट जो हमारा कौन सा प्रजनन केंद्र हम बोलते हैं, फीसेंट तितर को इंग्लिश में यहाँ पे दिया गया। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन नंबर सी जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा बाकी यहाँ पे जो देर है कौन सा आपका जो, इसके अलावा आपका कौन सा एक आपका जो है गिद्ध के बारे में, ये भारतीय गिद्ध ना होकर आपको पता है गिद्ध संरक्षण केंद्र और प्रजनन केंद्र ये आपका कहाँ पे, तो पिंजौर में पड़ता है। भारतीय गिद्ध ना होकर आपका सीधा गिद्ध जो हम कह सकते हैं वो सीधा गिद्ध। और इसके अलावा अगर यहाँ पे बात करें चिंकारा के बारे में, तो केरू भिवानी में जो आपका चिंकारा प्रजनन केंद्र जो है वो पड़ेगा, तो ये आप ध्यान रख लेने। और अगर चिंकारा की बात होगी, अगर मोर और चिकारा पूछ ले, मोर व चिकारा प्रजनन केंद्र, तो वो आपका कहाँ पे, तो झाबुआ रेवाड़ी में जो है ये हो जाएगा। तो ये बस। इसके बाद हीलियम परमाणु के एक ऐसे इलेक्ट्रॉन के द्वारा अनुभव किया गया आपका आवेश जो है वो कौन सा हो जाएगा, तो कौन सा ऑप्शन नंबर ए बनेगा यहाँ पे। इसके बाद रीजनिंग का क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, A B C D E F G जो है एक दीवार पर बैठे और सभी का मुंह जो है पूर्व की ओर है, सी जो डी के दाईं ओर बैठा है, बी सबसे किनारे पर है। तो बिल्कुल ये वाला वही क्वेश्चन है जो हमने पिछली क्लास में कवर किया था, आपको याद होगा हमने दो इस तरह से बनाए थे और दो, सबसे पहले दो पॉसिबिलिटी बनाई थी, उसके बाद में एक हमारी कट गई थी, दूसरी हमारी कौन सी, तो आपकी यही बनी थी। इसमें हम बना लेते हैं, देखिए इसमें क्या है, बी सबसे किनारे पर बैठा है तो ऊपर बैठा है, उसके बाद इसके बगल में आपका यहाँ पे ई बैठा है और उसके बाद क्या, इसके बाद यहाँ पे जी आ जाएगा और यहाँ पे कौन सा एफ जो है दिया गया है। इसके बाद डी जो दक्षिण से आपका एक दो और तीसरे पे यहाँ पे डी बैठा है। उसके बाद इसने क्या है, डी निम्न में से किस जोड़े के बीच में यहाँ पे बैठा है। अब यहाँ पे देखिए आपको एक चीज समझ आ गई कि कितनी है, टोटल सात है और यहाँ पे हमने बना लिए बी ई जी और एफ। अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो यहाँ पे बनाते हैं। देखिए यहाँ पे क्या आ गया, बी आ गया, उसके बाद क्या आ गया, ई आ गया, उसके बाद क्या आपका जी आ गया, उसके बाद एफ आ गया और यहाँ पे अगर हम करेंगे तो आपका नीचे से तीसरा पहला हो गया, दूसरा और तीसरा, तीसरे पे आपका डी है जो इसने दे रखा है। उसके बाद क्या है, डी के बिल्कुल यहाँ पे बगल में आपका सी है। अब देखिए सात दिए गए हैं आपके, ए से ए को छोड़कर बाकी सारे आ गए, यानी ए आपका कहाँ पे, तो यहाँ पे आ जाएगा। अब इसने क्या दे रखा है कि आपका डी जो है किसके बीच में, तो आपका डी यहाँ पे देखें तो आपका सी और एफ के बीच में, यहाँ पे सी आ गया और यहाँ पे एफ आ गया। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम देखें तो आपका कौन सा ऑप्शन नंबर डी जो इसका वो राइट आंसर बन जाएगा। इसके बाद इंडेंट जो है आपके किसके बीच की दूरी जो है आपका इंडेंट बोला जाता है, तो आपका कौन सा हो जाएगा, तो मार्जिन और टेक्स्ट के बीच की दूरी जो है उसको इंडेंट बोला जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप इसको नोट कर सकते हैं। सीपीयू को एक से अधिक प्रोग्राम पर कार्य करने के लिए आपका कहा जाता है। इस कार्य को करने के लिए ओएस और सीपीयू जो है वो आपके क्या बनाते हैं, तो आपके थ्रेड्स बनाते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर। और कंप्यूटर के मैं आपको बता रहा हूं सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यहां से डिटो के डिटो क्वेश्चन आपके एग्जाम में रिपीट हुए हैं। एक आया सामान्य रूप से मूत्र की बहुत कम आपकी 500 सौ एम एल प्रति 24 घंटे कम उत्सर्जन है, तो इसमें आपका कौन सा राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर बी बनेगा यहाँ पे इसका। इसके बाद शब्द वसाओं और तेल के खराब होने के परिणाम स्वरूप एक बुरे स्वाद में बदलने में प्रयुक्त होता है, तो कौन सा right answer option number B बनेगा यहाँ पे। इसके बाद आपका जो है यहाँ पे कौन से आपके सारे हो चुके, बस अब इंग्लिश और हिंदी बचती है। अब यहाँ पे देखिए the plane flew dash the house, तो यहाँ पे कौन सा आ जाएगा, तो ओवर द हाउस आ जाएगा, कौन सा ऑप्शन नंबर बी बनेगा। She cleaned the dishes dash I was sleeping, तो कौन सा आ जाएगा, वाहिल, जब सो रहा था तो उस समय उसने क्या है यहाँ पे डिशेज जो वो साफ कर दिए। A person who waste his money on luxury, luxury पर जो है वो आपका वेस्ट करता है तो उसको क्या बोला जाता है, तो 85 का राइट आंसर कौन सा, एक्स्ट्रा वेजेंट जो हो जाएगा, खर्चीला जिसको हम बोलते हैं, तो राइट आंसर है ये वाला हो जाएगा। बाकी चीज पीरिंग जो देर हम कंजूस हो जाएगा, बाकी स्टिंगी जो है ये भी कंजूस हो जाएगा, लग्जरियस जो है ये सिर्फ हम कह सकते हैं आरामदायक को लग्जरियस बोलते हैं। उसके बाद 86 यहाँ पे दिया गया कि to curbing the spread of violence authorities brought, यहाँ पे क्या एरर आपको बताना है, तो आपका कौन सा ऑप्शन है ए में जो है यहाँ पे एरर हो जाएगा 86 में। तो ये हमारे इंग्लिश के हो गए। इसके अलावा देखिए 87 बी जो ब जो वर्ण व्यंजन में जो है कौन से वर्ग में आता है, तो कौन से में आ जाएगा आपको पता है, प फ ब, प वर्ग में आता है, तो कौन सा आपका सी ऑप्शन में इसका राइट आंसर। अंग अंग ढीला होना जो है इसका आपका मुहावरे का क्या अर्थ हो जाएगा, यानी थक जाना, काफी ज्यादा काम करके थक जाते हैं तो अंग अंग ढीला होना राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपको ये बताना है कौन सी वर्तनी शुद्ध है। ये जो है बहुत बार एग्जाम में, पहले के एग्जाम में ये कहते हैं HSSC में भी और, और कई एग्जाम में भी यहाँ पे पूछी गई है, क्योंकि इसमें काफी ज्यादा कंफ्यूजन होती है। तो राइट आंसर कौन सा आप ध्यान से देख सकते हैं, कवियत्री जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। इसके बाद धूमिल का जो है आपका वास्तविक नाम जो है वो क्या हो जाएगा, तो क्या सुदामा पांडे हम कह सकते हैं इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारे 90 क्वेश्चन जो कंप्लीट होते हैं और आई थिंक आपको यहाँ से कुछ बेनिफिट हुआ होगा। अगर अच्छी लगी है तो क्लास को आप लाइक जरूर कर दें। अगर किसी तरह की इंप्रूवमेंट है, कोई डाउट है तो आप बेझिझक अपना कमेंट कर सकते हैं कि हाँ ये चीजें हमें थोड़ी सुधार करनी चाहिए, ये चीजें हमें करनी चाहिए, ऐड करनी चाहिए क्लास में। बाकी जो है एक पेपर हर रोज आप अच्छे से यहाँ पे कवर करें। बाकी इसके अलावा और भी अपनी बुक्स पढ़ते रहें, अपने नोट्स पढ़ते रहें। एग्जाम जो है तब तक हम कोशिश करते हैं सारे के सारे आपके जो लेटेस्ट पेपर है वो सारे के सारे कवर हो जाए। अभी जो है कैसे, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि अभी थोड़ा सा हेल्थ इशू की वजह से अभी फिर एक क्लास डेली आ रही है पेपर की, कोशिश करते हैं धीरे धीरे दो पेपर जो डेली के करवाए जाएं। तो इस वीडियो में इतना ही। क्लास के बारे में अपना रिव्यू जरूर दें और बाई चांस अगर एक आधे क्वेश्चन में जल्दी जल्दी मिस्टेक हो जाती है तो उसके लिए पहले से ही सॉरी, और बाकी कमेंट में जो है वो चीज़ें आप बता दिया करें ताकि नेक्स्ट क्लास में वो चीज़ें जो है सोल्व कर दी जाए। तो इस क्लास में इतना ही और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और कल जो है सुबह आपकी कह सकते हैं सुबह आपकी करंट अफेयर की क्लास आएगी। जैसे आज जो क्लास आई थी उसके ऊपर आपने काफ़ी सारे अच्छे रिस्पॉन्स जो दिया था, काफ़ी सारा अच्छा कमेंट करके आपने बताया था, तो वो क्लास सुबह आएगी जिसमें करंट अफेयर भी करेंगे, आपकी haryana GK भी उसमें कवर हो जाएगी और साथ ही इंडिया जीके और इंडिया करंट अफेयर भी मेन मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम कवर करेंगे लास्ट वन ईयर के उठा के। तो ये बस इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, पढ़ते रहें। जय हिंद, जय भारत। और कोई भी डाउट हो तो बेझिझक कमेंट करें, आपके सारे डाउट जो वो लिए जाते हैं, सारे कमेंट देखे जाते हैं। धन्यवाद।